ओरियो जंगल कोठी पुलिस ने लखनाव निवासी राजकुमार हत्याकान का खुलासा कर गिया है हत्या में शामिल दो अभियुक्तों को पुलिस न गिरफ्तार कर और उनसे कडाई से पूछताच की तो गुना कुबूल किया है हत्यारे कोठी थाने के लखनाव पुर्गांथ की रहने वाले हैं पुलिस अनिक्षक यमना पुरसाद निमामले को लेकर क्या जानकारी दी है सुने कोठी अंतर्गत एक 14 तारिक को वादी महत पसाथ बर्मा जी ने आकर के तहरीर दिया कि उनका लड़का जो राज कुमार वर्मा उठ राज है वो जमीन के पैसे लेने के लिए वारबंकी में आया था और अब वो मिल नहीं रहा है उसकी संदे है कि हत्या कर दी गई है और उसकी लास कहीं चिपा दी गई है इसकी आधार के कोठी थाना चेसर में वहां नहर के किनारे फैक दी गई है वहां से रिकवर करके पंचरामा करके पोष्मारटम के लिए बेजा गया और जब पूरा गहन इसमें जाज परताल की गई तो निकल के आया कि जो मिर्दक राज मार वर्मा उठ राज है वो अभ्युक्त इसमें जो संजय वर्मा है उसस इसी बीच में पंकज वर्मा नाम के एक व्यक्ति से इसने जमीन खरीदने का सोधा तय किया और उसमें तीन लाख रुपए आर्टी जी एस करके उसके अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया दो लाख रुपए यह तैस कि रजिश्ट्री करने जाएंगे तब देंगे और वह कि ठीक है आज आजाओ दे देंगे और एक दो दिन इसी तरीके से टालमोडोल करके उसको घुमाता रहा घटना सा एक दिन पहले ये अपने साथी विवह के साथ में राजकुमार विवह के साथ में आया और संजय वर्मा से कहा कि हमें पैसे दो तो वो दिन भर उससे घुमाते साम को ये बताया कि पंकज वर्मा के पास हमारा चेक रखा हुआ है और वहां से तुम चेक ले लेना और कल हम लोग बैंक चल करके तुम्हारा बुक्तान कराएंगे वो जो मिर्तक था राजकुमार वो पंकज वर्मा के हां सुबह ही पहुंच गया और वहां से तीन ब्लैंक चेक लिये उसे और ब्लेंग चेक ले करके संजय वर्मा के पास आया संजय वर्मा से कहा कि चलो बैंक चलते हैं जो बैंक आप इड़्डिया से धोर में है वहां जाकर के काउंट जब चेक किया इन लोगों ने तो इसके काउंट में कोई पैसा नहीं था फिर इन लोग जो संजय वर्माह इसने अपने दो और साथी रिंकू और दिली परावत को बुला लिया और इसके साथ रामपरसाद भी था इन लोगों ने ताय किया कि यह बार बार पैसे मांग रहा है तो ले चरके इसको अब ठिकाने लगा देते हैं इसी में मिर्तक राजकुमार को और रिंकू और दिली परावत और संजय वर्माह यह सब जो रिंकू मारुती जेन लेका था वो गाड़ी में बैठा लिया और यह लोग ले करके दरियाबाद की तरफ गया वहां पे करसवैली डीग के पास में प्लास्टिक की रस्ती से इसक कगहीर तोड़ तारके अलग करके उसको नाधी में डाल दिया वो कर भूपूदी विपरामद हुए है रसी बी परामद हुई है यह जेनगाडी परामद दो अन्धिये भर्माट और रांप्रसाद गिरिफतार हुए हैं बहुले दो अभीकि इसमें रिंकू और दिली परे उनके गरिफ्तारी के लिए प्रयास किया जा रहा है, जो गरिफ्तार अभियुक्त हैं, उनको मेडिकल करा करके जेल भेजा जा रहा है, विदिक कारवाई की जा है.